ग्यांद ट्रेसर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि बहुत साजी तस्वीरे हैं जो हमें अपने घर में नहीं लगाना चीए उसे गरीबी और दुर्भाग गयाता है कई लोगों पो अपने घर और दुकान में सुन्दर तस्वीर लगाने का शौक होता है लेकिन वास्तु के अनुसार सभी प्रकार की तस्वीरे घर में या दुकान में नहीं लगानी चीए वास्तु सास में ऐसे कुछ तस्वीरों और चित्रों का उलेक किया गया है जिनने घर में लगाने से परिवार का सुख, शान्ती, शेम सब छीन जाता है तो आपके घर में या दुकान में कोई भी फोटो मौजूद हो जो मैं आपको बताने वाला हो तुसा आप वहां से हटा दो क्योंकि ये जो तस्वीरे होती है वो अशुप तस्वीरे होती है वो आपको अपने घर में या दुकान में नहीं लगाना चीए जिसे एक तस्वीर होती है दिखने में बहुत अच्छा लगता है डूप्ती भी नाओ का फोटो डूपती नौ की तस्वीर अपने घर में कभी नहीं रखना चीए ऐसा करने से आपका सौबाग्य भी दुरुभाग में बदर सकता है साथ ही ध्यान रखे कि ऐसी कोई भी तस्वीर हो अगर आपके किसी जानकार की घर में भी है तो उसे त्रंध हटवा दे क्योंकि ऐसी जो तस्वीर होती है वो रिष्टों पर भी असर डलती है आप नहीं है डुबाऊगे पर आट्यमेडिक होता है कि आपके रिष्टे हो सकता है खराब होते चले जाए क्योंकि उसका वास्ट दोस है आपका वास्ट दोशनियाब की कोई गलती नहीं आजकल modern art है लोकुषी बना देते हैं तो कई अजीब तरह के फोटो का चलने कई लोग घर में रोते बच्चों की फोटो सजाई जाती है तो इस तरह का फोटो घर या दुकान में लगाना बहुत अशूब माना जाता है बच्चे जो होते हैं बच्चे को सवाग कर प्रतीक माना जाता है इसलिए आप बच्चे का हस्तोवा तस्वीर लगाइए रोता हुआ तस्वीर तो दिखने में ऐसे भी नहीं लगता है और यह कोई art नहीं है क्या प्रूताव तस्वीर दिखा है उसके बुले हैं देखो क्या आर्ट है वो आपका वासुदो स्कराब करता है फिर है मामहारत का फोटो मामहारत हिंदु धर्म का सबसे बड़ा ग्रंट है इसमें कोई शक्त नहीं है इसलिए से पुझनिये माना जाता है को पुझनिये माना जाता है फुझनिया होने पर भी इस ग्रंट को घर में रखना आशूब बना जाता है प्रूकि मामहारत पर पारिवारिक जगड़े और कलेश की कहानी है इस ग्रंट में जो युद्द से सम्मंदित किसी भी फोटो घर में रखने से घर में तनाव पैदा होता है लाई जगड़ी की स्तिती बनी देती है इसलिए इस तरह के जो फोटोज है खास करके एद्दू वाले जो फोटोज है वो कदापी घर में नहीं लगाना चीए आफिस में भी नहीं लगाएंगे तो अच्छा है पर आशकल बहुत लोग जो हैं वो आफिस में लगाते हैं वो मानते हैं कि अच्छा होता है पर एक्षली में भी नहीं लगाना चीए उसके बाद आपका हिंसक जानूरों की तस्वीर है देखें शेर वगरे देखने में तो अच्छा लगता है उनके फोटो भी अच्छे लगता है इछे जंगल है और शेर उसमें चला रहा है या बाग चला रहा है लोग आशकल अपने घर के सुन्दरता को बढ़ाने के लिए घर में जानूरों की पेंटिंग का इस्तेमाल देखते है ये पेंटिंग आपके घर को सुन्दर बना जाएक ये कोई डाउट नहीं है लेकिन ये तस्वीर लुकसान दायक साबित हो सकती है इससे जो अफेक्ट होता है वो ये होता है कि घर की जो अशान्ती है अशान्ती बढ़ती है उसके बाद एक और फोटो जो आपको अवाइड करना है वो फोटो है युद्ध का फोटो अगर आपके घर में भी अशान्ती का मौल है तो ध्यान दें कि कहीं आपके घर के किसी कमरे में युद्ध किसी पिसाच या जादूगर का फोटो तो नहीं लगाई है क्योंकि यह सारी जो फोटो हैं चायुद का हो या पिसाच का हो या जादूगर का हो यह कहीं न कहीं हमारे फैमिली को डिस्टरब करता है हमारे सौभाग को रोकता है फिर है ताजमेल की तस्वीश ताजमें लेके सुन्दर है और सुन्दर होने के साथ-साथ मुम्ताज की कब्रगाह भी है इसलिए तस्वीर या शूपी सटने से नेगेटिविटी फैल दिये वह मौत से जुड़ा हुआ है इसलिए से घर में नहीं रखें और एक चीज और ख्यार लखिएगा आप इसको गिफ्ट भी मत दीजिएगा इसको तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट देशिए धन्यवाद